Hello friends, good evening आप सभी को। मैं Dk Sonwal और एक बार फिर स्वागत है आप सभी का Janhvi Nursing Point Jaipur में JNP फैमिली से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, Rajasthan CHO की फर्स्ट लिस्ट आई थी कल और उसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था वो 30 जनवरी 2020 को होना है, जिसकी लिंक प्रोवाइड कर दी गई थी चौबीस सौ कैंडिडेट्स को एसएमएस के थ्रू, और उनका जो लास्ट डेट है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का वो 29 जनवरी है। ओके, आप ध्यान से पूरा वीडियो देखना ताकि आपसे कोई भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो मिस ना हो। आप ये वीडियो देख लेते हो तो आपके कोई भी ऐसे डाउट्स नहीं रहेगा, कोई भी आपका ऐसी क्वेरी नहीं रहेगी जिसके लिए आपको कमेंट करना पड़े। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, हालांकि ये लिस्ट है, ये सेकंड लिस्ट आई है आज, इसमें मैं कुछ नहीं बताने वाला हूँ। इसमें आपके रोल नंबर आप खुद ही चेक करोगे, लेकिन इसके माध्यम से मैं आपको आपके हर डाउट्स को क्लियर करना चाहता हूँ। सो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना गाइज, एक सेकंड भी मिस नहीं करना है। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। दूसरा, अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, यूजर नेम है Dk Sonwal 23, लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओके गाइस, सो चलिए हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर संविदा CHO भर्ती 2020 में विचार सूची के अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन हेतु बुलाए जाने का शेड्यूल जैसा कि 30 जनवरी 2021 का था, अभी ये शेड्यूल है वो 1 फरवरी 2021 का है। ओके गाइस, आपके सेंटर वही रहेंगे जो फर्स्ट लिस्ट में आए थे, जैसे राजकीय नर्सिंग कॉलेज, जनाना अस्पताल परिसर अजमेर, ये अजमेर वालों का है। तो यहाँ पर शिफ्ट भी आपकी वही रहेगी, कैंडिडेट्स भी आपके 150 रहेंगे। ओके, एंड दूसरी बात, यहाँ पर सभी जो विकलांग हैं उनके लिए एक अलग से शेड्यूल बनाया जाएगा विकलांग कैंडिडेट्स के लिए। ओके, और आप टेंशन बिल्कुल भी ना ना लें, जितने भी प्रोविजनल जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स थे उन सबका यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसके लिए ज़रूर बुलाया जाएगा, आप निश्चिंत रहें। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, कोटा वालों के मेरे पास बहुत क्वेश्चन और डाउट्स आ रहे थे कि सर अब हमारा होगा नहीं होगा, इतने ही क्यों बुलाएं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे 40 और यहाँ पर zero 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 one से स्टार्ट था रोल नंबर इनका, और इन्होंने कल जो फर्स्ट लिस्ट में था वो लिए थे 15, जो लास्ट के चार वर्ड्स हैं वो बता रहा हूँ, पंद्रह एट नाइन तक, पंद्रह एट नाइन तक लिए थे, और अभी इन्होंने पंद्रह नाइन्टी से स्टार्ट किया है। अब आप यहाँ पर देखना इसका कोटा वालों का लास्ट कितना है, अट्ठाईस अड़सठ। अब कल जब Second List कल या नेक्स्ट टाइम जब भी ये डालेंगे तो ये अट्ठाईस सिक्स एट से नहीं सिक्स नाइन से स्टार्ट करेंगे। ओके, तो इस प्रकार सभी जो सेंटर्स हैं उनके सभी जो संभाग हैं उनके ऐसे ही इसी आधार पर ये बुलाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को, बिकॉज एक दिन में एक सेंटर पर तीन सौ कैंडिडेट्स बहुत होते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, इसलिए बहुत बड़ी वैकेंसी है। सो टाइम लग रहा है, ये बहुत जल्दी करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप थोड़ा पेशेंस रखिए, आपका नंबर ज़रूर आएगा। एक भी ऐसा कैंडिडेट नहीं रहेगा जिसके पास एसएमएस नहीं आएगा। आपके मोबाइल नंबर की प्रॉब्लम की वजह से नहीं आता है वो एक अलग बात है, उसका भी कोई ना कोई सॉल्यूशन निकाल देंगे एनएचएम वाले। ओके, और उसके रिगार्डिंग मैं आपको अपडेट्स ज़रूर दे दूंगा। ओके गाइज, नेक्स्ट, अब यहाँ पर मैं आपके क्वेश्चनों की क्वेरी है जो मेरे पास कमेंट आए हैं कल से, मैं वो बता देता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, जिनका एप्लीकेशन का फॉर्म खो गया है, ठीक है, जिनका एप्लीकेशन का फॉर्म खो गया है तो उनके लिए बेस्ट सॉल्यूशन है कि वो एडमिट कार्ड लेके जाएं अपना और एक एफिडेविट बनवा लें। ओके, कि हमारा ऐसे ऐसे जो एप्लीकेशन का फॉर्म है वो गुम हो गया है और मेरे पास एडमिट कार्ड है, इसलिए मुझे क्वालिफाई किया जाए। ये जो भी आपका जो आप वकील से बनवाओगे या जिससे भी टाइप करवाओगे वो आपको सजेस्ट कर देगा कि बेस्ट लैंग्वेज क्या होती है। ओके, तो ये आपका पहला क्वेश्चन। दूसरा, कुछ फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो बोल रही हैं कि सर हमारे पास फादर के नेम का बोनाफाइड सर्टिफिकेट नहीं है, हस्बैंड का नाम। तो डियर देखो, आफ्टर मैरिज हस्बैंड का नाम ही चलता है आपके सारे डॉक्यूमेंट्स में। ओके, लेकिन जो जाति प्रमाण पत्र होता है, कास्ट सर्टिफिकेट, उसमें आपका फादर का ही बनेगा, जो आपका मायके होता है वहीं का आपका कास्ट सर्टिफिकेट बनता है, ना कि जो आपका ससुराल होता है। ओके, आपके ससुराल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, आपके फादर का ही चलेगा। ओके, बाकी बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपका हस्बैंड के नाम से चल जाएगा, कोई इशू नहीं है। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि सर हमारा एडमिट कार्ड नहीं है, तो आपका एडमिट कार्ड नहीं है तो आपके जो फॉर्म का प्रिंट है, आपकी ओएमआर सीट है, उसको साथ लेके जाइए और आप एक एफिडेविट बनवा लीजिए, वो आपका हो जाएगा। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की, फोर्थ क्वेश्चन कि सर अपलोड कैसे करना है। तो अपलोड आपको स्कैन करके आप मोबाइल से भी कर सकते हो, या तो कोई स्कैनर यूज कर लो ऐप, या फिर आप ई मित्र पे जाके स्कैन करवा के और आप मेल करवा लो अपने डॉक्यूमेंट्स, और फिर आप अपने मोबाइल से अपलोड कर सकते हो, या फिर आप ई मित्र से भी अपलोड करा सकते हैं। अब स्क्रीनशॉट क्या है वो भी मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। स्क्रीनशॉट में क्या करना है आपको, जो आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हो वहाँ पर आपका ऑटोमेटिक नेम आ जाए, जैसे welcome वेलकम टू आपका कोई भी नाम है जैसे रमेश, ओके, आपका पूरा नाम आ जाएगा और वहाँ पर एक चेक मतलब फॉर्मेट आ जाएगा इस टाइप में जिसमें पांच ऑप्शन होंगे। ओके, ऐसे ऐसे भी पांच ही हैं शायद, आई थिंक, तो पांच ही हैं ऐसे भी। तो पहले आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, मार्कशीट मीन्स, फिर आपका जैसे आपने डिग्री किया है, डिप्लोमा किया है वो, फिर आरएनसी सर्टिफिकेट, फिर आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट। ये आपका कोई छोट मतलब छोटा सा प्रॉब्लम है, कोई बड़ा इशू नहीं है, आप फालतू में इतना टेंशन ले रहे हो, कोई भी डाउट्स आपका रहेगा नहीं इस वीडियो में। ओके, देन आपको बाकी आपका क्या डाउट्स है मैं याद कर रहा हूँ आपके कमेंट्स। बाकी कुछ कैंडिडेट्स बोल रहे हैं सर हमारा इतना पुराना कास्ट सर्टिफिकेट है, उतना पुराना है, तो आपको नौ नौ दो हज़ार बीस से पहले का चाहिए ओबीसी वालों का, उसके बाद में आपने बनवाया है तो वो हो सकता है बोर्ड क्या, बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है वो क्या डिसीजन लेते हैं, आपको अनरिजर्व में काउंट करते हैं या फिर ओबीसी में काउंट करते हैं, but according to NHM rules ये वैलिड माना जाएगा। ओके, चाहे आपका ऑफलाइन हो तो आप ऑफलाइन वाला लगा दो, वैसे उन्होंने ऑफलाइन ऑनलाइन का कोई मेंशन नहीं किया है तो ज़्यादा बेटर है आपका इससे पहले का ऑफलाइन वाला हो तो वो लगा दो, बेटर है, क्योंकि आ, ये उन्होंने टर्म्स कंडीशंस में मेंशन कर रखा है। ओके गाइस, इसलिए आप इसके बाद का नहीं लगाएं, यदि नहीं है तो फिर तो आपको लगाना ही है। ओके, बाकी आपके नेक्स्ट डाउट, कुछ कैंडिडेट्स बोल रहे हैं सर हमारे पास लिंक नहीं आ रहा है, तो डियर आपके पास लिंक आएगा। जैसे आज ये कैंडिडेट्स हैं, यहाँ पे भी सेम चौबीस सौ कैंडिडेट्स होंगे, आप काउंट करके देख लेना। तो इन चौबीस सौ कैंडिडेट्स के पास आज लिंक आ गया होगा, और कुछ के पास जैसे नेटवर्क इशू रहता है तो आ जाएगा धीरे धीरे रात तक। ओके, तो आपके पास भी आएगा, आप निश्चिंत रहें, किसी भी प्रकार का स्ट्रेस ना लें, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ज़रूर होगा। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन आप मुझे व्हाट्सअप करना, इनके अलावा double eight seven five seven sorry double eight seven five seven eight okay six four seven four. लेकिन डियर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, प्लीज़ कॉल ना करें, ओनली व्हाट्सअप ही करें, please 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 only WhatsApp करें, कॉल कोई ना करें, बिकॉज कॉल बहुत सारे स्टूडेंट्स के एक साथ आते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। मैं लाइव भी नहीं आ पाता हूँ उस वजह से, क्योंकि फिर आपका कॉल आता है और मेरे डाटा सिम से ही कनेक्ट करना पड़ता है, तो फिर आपका आ, मैं लाइव आ ही नहीं पाता हूँ, लाइव स्ट्रीमिंग बीच में ही रुक जाती है। कल ऐसा ही हुआ था हमारे वीडियो में, तो आज फिर मैं आपके ऑफलाइन ही हर कमेंट्स का यहाँ रिप्लाई करने की कोशिश की है। सो आई थिंक आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी फ्रेंड्स।
एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का हिट जरूर करें और अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें ताकि उनको हर डाउट्स का आ, मतलब उनको क्वेश्चन आंसर मिल जाए। और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। Again thank you guys.